इजरायली फिलिस्तीनी संघर्ष जो 14 मई 1948 से अभी तक जारी है, इस संघर्ष की जड़ें 19वीं सदी के अंत और 20वीं सदी की शुरुआत से हैं, जिसमें यहूदियों और अरबों के बीच प्रमुख राष्ट्रवादी आंदोलनों का जन्म हुआ। दोनों का उद्देश्य मध्य पूर्व में अपने लोगों के लिए संप्रभुता प्राप्त करना था। यह संघर्ष जानबूझकर पैदा किया गया संघर्ष है। यह अरब Israel संघर्ष की एक लंबी कड़ी है। 1920 के दशक में फ्रेंको सीरियाई युद्ध के बाद फिलिस्तीनी राष्ट्रवाद के उद्भव पर दक्षिणी लेवंत में उन दो आंदोलनों के बीच टकराव 1930 और 1940 के दशक में अनिवार्य फिलिस्तीन में सांप्रदायिक संघर्ष में बदल गया और बाद में व्यापक अरब Israel संघर्ष में विस्तारित हुआ। वास्तव में संपूर्ण फिलिस्तीन राज्य पर अरब मुस्लिमों का राज्य था, जहां सिर्फ दो परसेंट यहूदी रहते थे। पर जब दूसरे महायुद्ध के समय जर्मनी में हिटलर ने यहूदी समुदाय के सामूहिक नरसंहार के बाद यहूदी यहाँ शरणार्थी बनकर आए। फिर धीरे धीरे संपूर्ण विश्व से यहूदी यहाँ आकर बसने लगे। अंततः पश्चिमी देशों की मध्यस्थता से यहाँ पहली बार दो राज्य का सिद्धांत रखा गया, पर यहूदियों के विस्तारवादी नीति के चलते वह अरब मुस्लिमों को धीरे धीरे पीछे ढकेलते हुए एक छोटे भूभाग पर लेकर आए। इसीलिए दोनों समूहों में एक ही क्षेत्र पर किए गए दावे का संघर्षण है। द्विराज्य सिद्धांत के लिए यहाँ कई प्रयास किए गए। 29 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने फिलिस्तीन को एक अरब राज्य, एक यहूदी राज्य और यरूशलेम शहर में विभाजित करने की योजना को अपनाने और लागू करने की सिफारिश करते हुए संकल्प एक सौ इक्यासी दो अपनाया। अगले दिन फिलिस्तीन हिंसा की चपेट में आ गया। वर्तमान में इसराइली और फिलिस्तीनियों की बहुमत चाहती है कि कई मुख्य मत पोल के अनुसार द्विराज्य सिद्धांत पर इस संघर्ष को खत्म कर दिया जाए, परंतु Israel और यहूदी नहीं चाहते कि दो राष्ट्र बने, वह तो धीरे धीरे पूरे देश पर अतिक्रमण करके संपूर्ण फिलिस्तीन चाहते हैं। कई फिलिस्तीनी हैं जो पश्चिम किनारे और gaza पट्टी को भविष्य का अपना राज्य के रूप में देखते हैं, जिस नजरिए को कई इजरायलियों ने स्वीकारा भी, परंतु gaza में मूलभूत सुविधाएं, बिजली, पानी भी नागरिकों को Israel से दुगने तिगने दामों पर खरीदने पड़ते हैं। कुछ शिक्षाविद एक राज्य सिद्धांत की वकालत करते हैं और पूरे Israel, gaza पट्टी और पश्चिम किनारे को एक साथ रखकर दो राष्ट्रीयता को एक साथ रखकर एक राज्य बने जिसमें सबके लिए समान अधिकार हो। पर यह कठिन है क्योंकि Israel दूसरे राज्य पर अतिक्रमण करके जमीन हड़पने के लिए बच्चों, महिलाओं को कत्लेआम कर सकता है, तो एक राज्य रहने के बाद अरब मुस्लिमों का नरसंहार भी कर सकता है। यद्यपि कुछ ऐसे महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जिनके कारण किसी भी अंतिम निर्णय पर पहुंचने में दोनों पक्ष में असंतोष दिखाई देता है। दोनों पक्षों में एक दूसरे के ऊपर विश्वास का स्तर भी कमजोर है। हर एक पक्ष अपनी कुछ बुनियादी प्रतिबद्धताएं कायम रखे हुए दिखाई देता है।